नमस्ते दोस्तों स्वागत आपका टेक्निकल गान में दोस्तों आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वह है कि एक के डेबलुएच में कितनी यूनिट होती है तो यहां पे डेबलुएच मतलब है वह है कि टिलो वाट आवर है यहांनि एक के डेबलुएच में कितनी यूनिट जो है जरनेट होंगी यह में इसमें हमाज डेटेल में समझेंगे तो यह दोस्तों में स्टार्ट करते हैं सपोज वैसे जो एक KWH होता है एक जो KWH है वो एक हजार वाट के बराबर होता है तो इसमें आप कैसे उनिकालोगे एक्जामपल लेते हैं जैसे आपके घर में 1.5 टन का एसी है इसकी जो electricity consumption होती है वो 1.5 KWH के संथिंग होती है अगर मैं इसे वाट में देखूं तो यह मेरी 1500 वाट के गरीब जो है इसकी consumption होती है अगर आप 3 स्टार में जाते हैं तो 14-1500 वाट के बीच में अब आप इसका एक घंटे में अगर एक घंटे में अगर चलाते हैं तो यह 1.5 किलोवाट ले रहा हूं और इस एसी को मैं चलाता हूं एक घंटे तो यहां पे जो मेरी consumption आएगी वो आएगी 1.5 unit तो यह 1.5 unit जो है 1.5 kwh आएगा क्योंकि यहां पे जो मेरा 1 AC जो है एक घंटा continue रन करा है लेकिन जो डे टन का AC होता वो कभी भी continue ऐसे रन नहीं करेगा क्योंकि बीच में आप जो भी temperature पे set करते हैं 25-26 temperature पे तो यहां पे तो यहां पर जो आपके जो यूनिट की consumption आएगी वो आएगी 0.5 unit से 0.75 unit के बीच में यह आपका जो है यहां पे kwh आएगा यह तो रही AC की बात इसी तरह आप अपने घर का अधर कहल को जो लोड है वो भी निकाल सकते हैं जैसे नौमल यह घर में होता क्या है एक फिरेज अधर के लिचाए हो गई यहां पर दो फैन ले सकते हम और यहां पर हम दो सी एफल ले सकते हैं नाइन मॉट के तो यह यहां पर जो है क्वांटिक कम यह ज़्यादा भी हो सकती है जो फिरिज नॉर्मल ही होता वह थाई सो वाट की consumption होती है और कूलर के आपकी डेड़ सो व तो हम इसको टोटल कर लेते हैं यहां पर मैं इसको टोटल करूं तो दो सो पचास यह हो गया एक सो पचास यह हो गया पांसो स्टार्ट से कर देको दो सो पचास यह हो गया एक सो पचास यह हो गया पांसो यह हो गया एक सो दीस यह हो गया और अठार यहां पर जो मेरी करता हूं तो हम इसको एक हजार से डिवाइट कर देंगे तो यह आ गया 1.038 kW अब अगर आप यह जो जितने भी एक्यूपमेंट हैं यह जो आपके जितने भी फिरेज कूलर मिक्सी हैं अगर आप इसको एक घंटा चलाते हैं या मैं दो घंटे ले लेता हूं अगर आप दो दो घंटे चलाएंगे तो यहां पर मैं ऐसे मुल्टिप्लाई कर दूंगा दो से तो यह आगे मेरा 2.076 kWh क्योंकि यह तो इसका खाली लोड हुआ किलोवाट का यह लोड हुआ 1.038 kW हुआ जब यह किलोवाट का लोड का लोड कंटिनू दो घंटे रन करता है या एक घं यह लोड हो जाती है के डेवल वेच में करनवड हो जाती है किलोवाट आवर यानि आपने 1.038 kW के जो एक्यूपमेंट है यह आपने 2 गंटे चलाए तो यह आपके 2.076 kWh यह आपकी यह यूनिट कंजूम हुई तो यह इसका बहुत ही सिंपल सा तरीका है अगर आपके घ गर में 1 ton का EC है या फिर आपके घर में 2 ton का EC है तो आप इससे जो है अपनी यूनिट कर सकते हैं अगर आप 10 तन का निकाल रहे हैं तो आप इसमें 0.5 से लेके 0.75 के बीच में लेंगे क्योंकि इसमें इसी जो कट ओफ होता है तो इस तरह जो है आप जो है अपनी यूनिट निकाल सकते हैं यहां पर मैंने 2 घंटे लिया है आप इसको 3 घंटे भी ले सकते हैं चार भी ले सकते हैं 8 या 10 घंटे ले सकते हैं उस तरह आपको जो है अपनी यूनिट जो है निकाल सकते हैं इस तरह से आप KWH में जो है अपनी यूनिट कर सकते हैं तो दोस्तों कैसी झाल झाल झाल